भाईयो नमस्कार भाईयो आज हम आए हैं मनित भाई के खेत पर और इन्होंने जो हाली में रिलीज होई है वेराइटी कोलक 16202 ये लगा रखी है और बहुती सांदार पिलाट इनका है और गन्ना वाकी में लाजवाब है देखने लायक है तो इनसे सारी डिटेल लेंगे कब हुझायी है और इन्होंने इसमें क्या-क्या लगाया है क्योंकि नई वेराइटी में किसान भाई ऐस्ट्रा लागत लाहती है जिसकी वचित अच्छा दीखता है और तखड़ा कनने के लिए लागत जाद लगा कर खेत भी कुछ दीखता ही है इसलिए किसान भाई से पुछेंगे कि लागत कम लगाई है कितनी लगाई है मनित भाई अपना परिचा बता दीए पहले नमस्कार किसान भाई यो नाम मनित कुमार काउची चला खुर्द लिष्टी कमरभा अच्छा ये बताईए आपने ये जो 16202 है काफी चर दस फिट हाइट तो गन्ने की स्टैम है और जो अंगोला अंगोले सही लगाए तो लगभत 13-14 फिट हाइट है अच्छे एक चीज़ बताओ इसकी मोटाई भी काफी है और इसमें किसान भाई सबसे जादे क्या हो रहा है इसमें भरजी वाड़ा बहुत चल लिया एक तो व बहुत जादा है तो इसमें आपको क्या खासियत लगी कि किसान भाई को 16202 बोना चाहिए बिमारी कैसी है इसमें बिमारी तो देखो है तुसे पर लेकिन इतनी जादा नहीं है थोड़ा सा पोका बोइंग का असर हलका हलका लेकिन टोप बोरर सा जो किसान भाई काफी परे दो इसके फंगस के अच्छे और इंसेक्टिसाइड कोई नहीं कोई नहीं है जैसे यह किसान भाई गन्ये को देखने आए हैं इधर को आप कहां से आए हैं बागडपूर अब पूरा परीचा बता दीजिए मेरा नाम संजीव गाउं बागडपूर है भाई जी अगरना देखना है तो काफी अच्छा लगा रोस पूरी है करने की ठीक ठाक है निकल गया अच्छे जैसे 16202 की चर्जा चल लिए हर साल कोई ना कोई वेराइटी नहीं जाती ऐसा लग रहा कि 0238 के समकक्स है यह या फिलाल मीज ऐसा लग रहा कि यो उसे खेल कर बोर और बगएरा कोई दिखाई दिया कुछ नहीं है तो आप बीज के लिए आये हैं कब ले जाएंगे अब अगर बारिस ना हुए तो चार-पाइट दिन में बुआई की तही आ रही है अच्छे आ अच्छे अच्छा उटम का गन्ना बुआई करोगे तो मनित भाई आज इधर को आऊ ये बताईए जैसा आपने ये गन्ना लगा रहा है ये विक्री जैसी हो भाई नहीं हो में तो आप एक और बताओ अगर कोई किसान भाई लेना चाहें तो अपना कोंटेक्ट नमबर और बता दीजिए मेरा कोंटेक्ट नमबर 94123 223 निन्याना अच्छा अच्छा कब तक दे सकते हैं आप इसे यह ओटम की हो जाए तो बहुत ही अच्छा है किसान भाई यह चाहते हैं कि हमारा खेश जल्दी से खाल लिया ना अच्छे एक जानकर यह ओड़ो को सिंपल वीधी से बवाई करनी चाहिए यह ट्रंच का ही बवाई का गना है क्योंकि इसमें कल्ले बहुत जाद है कल्ले जाद है साट की वह आगा 62 इंची कैफ हो जाए तो और भी अच्छा एक जानका रियोड तो यह ब्यात है मेड़ा है और गन्ने की पोरी भी बहुत लंबी है और गन्ने की मोटाई भी बहुत काफी है कल्ले कि लो हाँ दो जी तीन चार पांट चैसाथ आठ नो दस ज्यारा बारा शेरा चोदा चोड़ा गन्ने उसमें है यह कुल मलायक बात यह है अगर सिंपल भी दी सब भाई करें तो जादा कल्ले नहीं हो पाने की मोटाई कम रहा जाए गन्ने की मोटाई और भी दिक्कत आए यह तो किसान भाई सब ब नहीं थोड़ा उससे बिल्कुल एक्सपिरियंस हो जाएगा कि हावी कैसा है जैसे यह किसान भाई लेना है और भी तुम से संपर्क कर रहे हैं तो मैं तो यह कहूंगा कि सही रेट में आप गन्ना दो और बिल्कुल सही जानकारी उन्हें मिलनी चाहिए कि कैसे बवाई करन और बाद में यह कह देते हैं कि इसमें कुछ नहीं लगा यह नहीं पिछले साल की आप देख लो सामने पेड़ी खड़ी है वह ब्रूर्मल दवाई थी पिछले साल को इस प्रेवी निकर आपको मैं पताया तो इस वारफ कमें दो इस पर रहे हैं अच्छा किसान भाई हो ए पर से पतला होता चाल लग यह नहीं सोले दोस्तों अगर किसी हो तो अपनी देख लो पहना देखो संतुष्टी करो संतुष्टी करना अच्छा एक जान करियो तो जैसे और वेराइटिया सब किसान भाई बंधवा रहे हैं आपने यह बिलुकुल नहीं बंदवाई मैंने देखो कोई गन्ना चाहें पेडी हो नोलक हो कोई गन्ना मैंने अड़तिस हो यह हो कोई गन्ना मैंने निबंधवाया अच्या पेडी का और नोलक का सब ट्रंच का वह यह पांच पिट नहीं 16202 में मुझे कुछ यह भी लग रहा कि गिनने की समस्या कम है एक भी गन्ना इन किस में तो एक चीज है लागत जाद है ना दें कभी और व्रायटी की तरह इसमें लागत जाद है पेल का और दो spraying सकते हैं दन्यवाद मंसकार